हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class-12th Physics Ncert में Chapter-4 चल रहा है बच्चों, और आज एक छोटा सा लेक्चर लेकर आया हूं, दक्षिणावर्ती कार्क पेंच का नियम, जो मैक्सवेल का कार्क पेंच का नियम। तो ये देख सकते हैं अपने देसी बोलचाल में जिसे पेचकस बोलते हैं, इसकी नोक है बच्चों। इसको हम किस डायरेक्शन में घुमाते हैं, तो हमेशा जब ऐसे रहेगा तो अंगूठा इस तरीके से घुमाएंगे, है ना, और जब ऊपर रहेगा तो इस तरीके से घुमाते हैं तो, है ना, क्या होता है कि ये धारा की दिशा में आगे की ओर बढ़ेगा। इस पर हम डीप में चर्चा करेंगे। देखिए, ऑर्स्टेड ने यह बताया था कि हमारे पास एक चालक तार है, जैसे हमारे पास एक चालक तार है, दिख रहे हैं। इस चालक तार में जब हम धारा प्रवाहित करते हैं और इसके बाजू में यदि चुंबकीय सुई है तो चुंबकीय सुई में विक्षेप उत्पन्न हो जाता है। ये हमारे ऑर्स्टेड साहब ने बताया। फिर एम्पियर के तैरने के नियम से थोड़ा सा ये जानकारी मिली कि जो हमारा एस और एन ध्रुव है चुंबकीय सुई का, वो किस दिशा में मुड़ता है। ये एम्पियर के तैरने के नियम के आधार पर कि मान लीजिए हमारे पास एक चालक तार है और दोनों हाथ ऊपर करके आप उसी दिशा पे तैरो जिस दिशा में धारा बह रही होती है। मान लीजिए धारा ऊपर बह रहा है, आप ऊपर इस तरीके से तैर रहे हो, तो चुंबकीय सुई है, मान लीजिए एन है, तो ये बाएं हाथ की ओर मुड़ जाता है। जैसे चुंबकीय सुई है मान लीजिए ना, यहाँ पे चुंबकीय सुई है, ये एन है ना, एन ध्रुव है, तो ये बाएं ओर मुड़ जाता है। ये एम्पियर के तैरने का नियम है। कहने का मतलब एम्पियर ने ये बताया था कि हमारे पास एक चालक तार है और चालक तार के मुख की ओर हम खड़े होकर के उसी दिशा में तैरें जिधर धारा बह रही है, एम्पियर के तैरने का नियम। और हमारा जो मुख है वो चुंबकीय सुई की ओर है, यहाँ पे चुंबकीय सुई भी है, तो चुंबकीय सुई का जो एन ध्रुव है बच्चों, एन ध्रुव है, वो किधर मुड़ेगा, बाएं हाथ की ओर। यदि इधर बाएं हाथ है तो चुंबकीय सुई का एन ध्रुव है तो ये बाएं हाथ ऐसे मुड़ जाएगा। ये एम्पियर के तैरने का नियम है। थोड़ा सा गर्मी इतना ज्यादा है कि देख सकते हो दो मिनट नहीं हुए हैं, पर कोई बात नहीं है भाई, पढ़ाना है। थोड़ा सा कॉपी पेन में इसको मैं नहीं समझा सकता था इसलिए यहां पर लाया। अब कार्क पेंच के नियम में क्या है कि आप मान लीजिए धारा की दिशा ऊपर है, इसके नोक को भी ऊपर रखो, यानी कार्क पेंच को आप इस प्रकार से रखो कि जिधर चालक तार में धारा बह रही है उसी दिशा पे ये आगे की ओर बढ़े। हमें ऐसा बात करना भाई, उल्टा नहीं घुमाना है। जैसे पेचकस में आप जैसे किसी नट को खोलते हो, ठीक है, खोलने की दिशा में नहीं घुमाना है, ऐसा करना है कि नट अंदर की ओर जाए, उस दिशा में घुमाना है। अब बोला यह है कि हम यदि उस दिशा में घुमाएं तो हमारा पेचकस का जो डायरेक्शन है कहां जाए जानते हैं, जिधर धारा बह रही है। अब मैं कहता हूं ये चालक तार है, इसमें धारा ऊपर की ओर बह रही है बच्चों, चालक तार है, दिख रहा है ना, लो भाई पास में ठीक दिख रहा होगा, चालक तार है, धारा ऊपर की ओर बह रही है, और उन्होंने पेचकस भी रख दिया। अब उन्होंने बताया कि पेचकस को उसी दिशा में आगे बढ़ाने के लिए जिस दिशा में घुमाएंगे वो उसका चुंबकीय क्षेत्र हो जाएगा। देखो फिर समझो, एक चालक तार है, उसी के अनुदिश हम पेचकस को इस प्रकार रखें कि जो हमारा पेचकस है किस दिशा में जाए, जिस दिशा में धारा बह रही है। तो यदि हम पेचकस को जिस दिशा में घुमाएंगे, देखिए किस दिशा में घुमाते हैं, ये लो भैया ऐसे देखो, इधर से ये मतलब ये आ रहा है, है ना, कुछ समझ में आया। ये चालक तार है और हम उसी दिशा में घुमाते हैं तो इस दिशा में घुमाएंगे। अंगूठा ध्यान से देखना, अंगूठा जिस दिशा में घुमा रहे हैं, अंगूठा हम इस दिशा में घुमाते हैं ऐसे, ऐसे भाई, दिख रहा ऐसे। तो यदि चालक तार में धारा बह रही है और पेंच का जो नोक है इस यहाँ पे, तो वो इस प्रकार से घुमाएं कि वो धारा की दिशा में आगे बढ़े, तो पेचकस में अंगूठा जिस दिशा में घूमेगा वही उसका चुंबकीय क्षेत्र हो जाएगा। अब आपने समझा नहीं होगा तो फिर से समझना। अब देखो भाई, मैं कहता हूं ये चालक तार है, ठीक है, धारा ऊपर बह रही है तो चुंबकीय क्षेत्र इस प्रकार से होगा। पूरा दो परत कर लो, तीन परत कर लो, चार परत, जितना भी कर लो, ये हमारे पास क्या है, धारा ऊपर की ओर बढ़ रही है, तो इस तरीके से चुंबकीय क्षेत्र जनरेट हो जाएगा। यही है मैक्सवेल के कार्क पेंच का नियम। ओके, तो ये कॉपी पेन में समझाना बहुत कठिन था, क्योंकि भाई कार्क पेंच है, धारा ऊपर बह रही है चालक तार में, तो हम इसको घुमाएंगे, बाएं हाथ जिधर घुमाएंगे, सॉरी दाएं हाथ का अंगूठा जिधर घूमेगा, तो इस तरीके से चुंबकीय क्षेत्र जनरेट हो जाएगा। चीजें क्लियर है? यानी धारा बह रही है तो चुंबकीय क्षेत्र इस तरीके से, धारा नीचे बहती तो फिर उल्टा हो जाता भाई। अब इस तरीके से घुमाते तो फिर इस तरीके से चुंबकीय क्षेत्र, क्योंकि हमको यह देखना है कि धारा नीचे बह रही है तो फिर ये जो नोक है ना नीचे की ओर जाएगा, तो फिर भाई साहब देखो ये हाल है, ऐसे हो जाता। अब थोड़ा सा मेरे चेहरे को भी आप नजरअंदाज कर लो, ठीक है, ये हाल होता बच्चों वीडियो बनाने में, ठीक है। तो अपन गांव के देसी आदमी है, सब चलता रहता है, ठीक है। तो भाई साहब चैनल पे पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। जो कॉपी पेन में नहीं हो पाता ना उसको वीडियो में बनाना पड़ता है, फेस कैम वीडियो। ओके, फिलहाल अभी के लिए इतना ही। और हाँ बच्चों, नोट्स जरूर ले लेना, आ, क्योंकि अभी इस चीज को तो आप लिख नहीं पाओगे, नोट्स लेने से ही सहूलियत हो जाता है। कंटेक्ट नंबर लिख लो आप, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। जय हिंद, वंदे मातरम।